जै हिन दोस्तों मैं हूँ रोहित और आप देख रहे हैं जै स्टेन फैक्ट दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूपी के मेरट और लखनों के बीच जल्द सुरू होने वाली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को दी जाएगी इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें तो दोस्तो मेरट लखनों बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तो उत्तर परदेश को एक और बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की सोगात मिली है दरसल इस बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को यूपी के मेरट और लखनों के बीच 31 अगस्त से सुभारम किया जाएगा मेरट वासियों के लिए एक और बड़ी खुसखबरी है 31 अगस्त से मेरट लखनों के बीच बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन सुरू होने जा रहा है परधान मंतरी नरेंद मोदी भर्चियोल माध्यम के द्वारा इस ट्रेन का सुभारम करेंगे बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के सुरू हो जाने के बाद मेरट से लखनों जाने वाले लोग कम समय में मेरट से लखनों पहुँच जाएंगे और लंबे समय से मेरट वासियों की एक मांग थी की मेरट को एक सेमी हाइस्पीट ट्रेन मिले जो की अब सपना साकार होते हुए दिख रहा है 31 अगस्त को परधान मंतरी नरेंद मोदी इस ट्रेन को भर्चियोल माध्यम के द्वारा हरी जंडी दिखाएंगे और अगर बात करे मेरट लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की रूट की तो ये ट्रेन हापुल मुरादाबाद बरेली होते हुए लखनाव तक जाएगी हाला कि रेल्वे ने इस ट्रेन के नियमित संचालन की तारी कभी ताय नहीं किये बिभागिये जानकारों का कहना है कि उदघाटन के एक सप्ता के भीतर मेरट लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का नियमित संचालन किया जाएगा 31 अगस्त को मेरट सिटी रेलवे स्टेशन से मेरट लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का सुभारम दोपहर एक बज कर 35 मिनेट में किया जाएगा रेलवे ने मेरट लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की समय सारनी जारी कर दी है मेरत लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन टोटल 560 किलो मिटर की दूरी 8 घंटे में तै करेगी मेरत लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन सब्ता में 6 दिन किया जाएगा मेरत लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन ट्रेन संखिया 22489 और 22490 के साथ चलेगी मंगलवार को मेरत लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन नहीं चलेगी जानकारी के लिए आप लोगों को बता दे कि मेरट लखनाव बंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेन में टोटल आठ कोच लगे होंगे और अगर बात करे मेरट लखनाव बंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेन के किराये के बारे में तो AC चेर कार का किराया 1,000 से 12,000 रुपए हो सकता है वही एक जीक्यूटिब चेर कार का किराया 18,000 रुपए से 2,000 रुपए हो सकता है तो दोस्तो मेरट लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का उधगाटन मेरट सीटी रेलोए स्टेशन से 31 अगस्त को यानि की सनिवार को दोपार में किया जाएगा परधान मंतिरी नरेंद मोदी 31 अगस्त को भर्चियोल माध्यम के दोरा मेरट लखनाव बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का सुभारम करेंगे